गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं आप सब? आई होप बिल्कुल अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम करने जा रहे हैं अपनी Worksheet 74 कक्षा 10 विज्ञान, तिथि 28 जनवरी। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का जो हमारा पाठ हम पढ़ रहे थे रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण, उसी को आगे पढ़ेंगे। आप लोगों को पता भी होगा, ये चैप्टर मैंने कराया भी है क्लास में, आपकी जब छुट्टियां चल रही थी तो जिन बच्चों को वो चैप्टर रीड करना है तो मैंने अच्छे से बोर्ड पे एक्सप्लेन किया, वहाँ से आप वीडियो देख सकते हो। मैं जो डिस्क्रिप्शन में आपका लिंक डाल दूँगी, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं रासायनिक अभिक्रिया। इसमें आज हम तीन तरह की अभिक्रिया पढ़ेंगे, संयोजन, वियोजन और विस्थापन। संयोजन अभिक्रिया में क्या होता है? संयोजन किसी दो या दो से अधिक का संयोग। तो जब दो या दो से अधिक पदार्थ संयोग करते हैं, एकल उत्पाद के बनाते हैं, ठीक है, एक चीज़ बनाने के लिए दो या तीन जो पदार्थ हैं वो मिलते हैं, तो ऐसी अभिक्रिया को हम क्या बोलते हैं? संयोजन अभिक्रिया कहते हैं। जैसे सी ए ओ है, ठीक है, C A O H two O के साथ मिलकर क्या बनाएगा? सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, ठीक है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। ये क्या है? कैल्शियम ऑक्साइड वाटर के साथ मिलकर क्या बनाएगा? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। तो ये क्या है? संयोजन अभिक्रिया का उदाहरण। उसके बाद है विस्थापन अभिक्रिया। विस्थापन अभिक्रिया क्या होती है? इस अभिक्रिया में अधिक क्रियाशील धातु अपने से कम क्रियाशील धातु को उसके लवणीय विलयन में विस्थापित कर देता है। जो लवणीय विलयन होता है उसके अंदर जो ज़्यादा शक्तिशाली होता है, मतलब जिसमें अभिक्रिया करने की ज़्यादा क्रियाशील होते, जो ज़्यादा क्रियाशील होते हैं, ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं, वो जो कम क्रियाशील होते हैं उनकी जगह ले लेते हैं। जैसे कि इस एग्जाम्पल में आप देखोगे जो आयरन है, एफ ई है, सी यू एस ओ फोर के साथ जब ये अभिक्रिया करता है तो एफ ई ने क्या कर ली? सी यू की जगह ले ली। यहाँ पे एस ओ फोर के साथ सी यू था, लेकिन अब यहाँ पे एफ ई आ चुका है, तो एफ ई ने सी यू की जगह ले ली। अब क्या बन गया? F E S O four, और ये अलग हो गया। तो नीले रंग का जो कॉपर सल्फेट का जलीय विलयन है, फेरस सल्फेट को बनाने के कारण हल्के हरे रंग के विलयन में परिवर्तित जो हो जाता है। यहाँ पे रंग भी बदलता है, जो नीला रंग है वो किस में हो जाता है? हरे रंग में बदल जाता है। आपकी जो Worksheet थी उसमें आपका एक क्वेश्चन भी आया था कि जिसमें आपको बताना था जिसमें रंग बदलता है, ऐसी आपको एक अभिक्रिया लिखनी थी, जिसमें हमने ये लिखी भी थी, ठीक है। तो ये हो गई हमारी विस्थापन अभिक्रिया, जिसमें विस्थापन जो जगह है वो बदल जाती है, जो ज़्यादा अभिक्रिया करता है वो कम अभिक्रिया करने वाले के साथ अब उसकी जगह बदल लेता है। उसके बाद है वियोजन अभिक्रिया। वियोजन अभिक्रिया क्या होती है? ये ऐसी अभिक्रिया है जिसमें एकल अभिकारक वियोजित होकर दो या दो से अधिक उत्पाद बनाते हैं। ये संयोग अभिक्रिया का उल्टा है। यहाँ पर एक या दो मिलकर एक बना रहे थे, है ना, यहाँ पर जो एक बन रहा है उससे दो या तीन बन रहे हैं, ठीक है, ये फर्क है। तो वियोजन अभिक्रिया के देखो तीन प्रकार है, उष्मीय वियोजन, विद्युत और प्रकाशीय। जैसा आपको नाम से ही पता लग रहा है, उष्मीय वियोजन वह वियोजन होता है जो उष्मा के कारण होता है, हीट की वजह से होता है, ठीक है। जो F E S O फोर है, हरे रंग का। जब हम हीट पास, हीट के, हीट में उसको पास कराते हैं तो वो क्या बन जाता है, भूरा रंग हो जाता है F E two O three, ठीक है। और साथ में क्या होता है, S O two S O three हमारा होगा। विद्युत अपघटन क्या होता है, जो बिजली के कारण होता है, यदि वियोजन विद्युत के कारण होता है, जैसे एच टू ओ है, विद्युत धारा के अनुसार वो क्या हो जाएगा, किसमें टूट जाएगा, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में। उसके बाद है प्रकाशीय वियोजन। प्रकाशीय वियोजन में क्या होगा, यदि वियोजन प्रकाश या सूर्य के प्रकाश के कारण है, जैसे कि हमारा सिल्वर क्लोराइड है, वो किसमें टूट जाएगा, सिल्वर और क्लोरीन में, ठीक है। तो ये है वियोजन अभिक्रिया के प्रकार। अब हम चलते हैं हमारे अभ्यास प्रश्न पे। चार क्वेश्चन आज हमें दिए हुए हैं, तो एक एक करके इनको सॉल्व करते हैं। जो पहला प्रश्न है उसमें आपको दिया हुआ है, निम्नलिखित अभिक्रिया के में आपको संयोजन, वियोजन और विस्थापन अभिक्रिया को पहचानना है, ठीक है। तो ये पहली देखो, यहाँ पे पहली है, ये एक है, ये एक टूट रहा है दो में, तो ये कैसी होगी, अभी अभी मैंने आपको बताया था क्या होगा, ऐसी ये वियोजन होती है, ठीक है। और ये दूसरी है जो ये दो से मिलकर एक सिंगल आपका प्रोडक्ट बन रहा है, तो ये क्या होगा, ये कैसी होगी, संयोग से, दो के संयोग से बन रही है, तो ये क्या है, संयोजन अभिक्रिया। और तीसरी जो होगी, तीसरी में आपकी क्या हो रही है, ये जो एफ ई है, ठीक है, जो ए एल है, इसने एफ ई की जगह ले ली, ठीक है, तो ये क्या है, विस्थापन अभिक्रिया। यहाँ से नहीं समझ आ रहा तो मैंने आपके लिए आंसर लिखे हुए हैं, तो मैं आपको दिखा देती हूँ। जो फर्स्ट का आंसर है वो है ये वियोजन, फर्स्ट का वियोजन, सेकंड का संयोजन अभिक्रिया और थर्ड का विस्थापन अभिक्रिया, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन हो गया। अब हम चलते हैं हमारे सेकंड प्रश्न पे। दूसरा प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित के कारण लिखो। आपको बताना है, निम्नलिखित ये बताना है कि, एक मिनट, ये देखिए, ये है आपका प्रश्न नंबर दो। इसमें आपको बताना है जो कॉपर सल्फेट के विलयन में लोहे की कीलें अगर हम डाल दें तो कुछ समय बाद जो विलयन है उसका रंग बदल जाता है ना। ऐसा क्यों होता है? तो इस ऐसा इसलिए होता है जब लोहे की कील, कीलें होती हैं, जो कील होती है, उसको कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबोया जाता है तो विलयन का रंग नीले से बदलकर कैसा हो जाता है, हरा हो जाता है, ठीक है। क्योंकि जो लोहा कॉपर की अपेक्षा अधिक सक्रिय होता है, ज़्यादा अभिक्रिया करता है, वो ज़्यादा रिएक्टिव होता है, इसलिए जो कॉपर सल्फेट के गोल में, घोल में से ये घोल आएगा, गोल नहीं है बेटा, ये घोल है, ठीक है, घोल में से कॉपर को विस्थापित करने की क्षमता रखता है तथा आयरन सल्फेट विलयन बनाता है, ठीक है। ये और दूसरा पार्ट, दो पार्ट आपके प्रश्न नंबर दो में। दूसरे में आपको बताना है वायु की उपस्थिति में भूरे रंग का कॉपर चूर्ण काले रंग में परिवर्तित हो जाता है। तो देखो, तांबे की सतह पर बनने वाला यह काला पदार्थ ऑक्सीकरण के कारण है। गर्म करने पर तांबे की धातु धीरे धीरे पिघलती है और सतह पर काली हो जाती है, क्योंकि चाइना डिश में मौजूद कॉपर पाउडर वायुमंडलीय ऑक्सीजन, जो हवा में ऑक्सीजन होती है, उसके साथ प्रक्रिया करता है, रिएक्ट करता है उसके साथ, और कॉपर ऑक्साइड बनाता है, ठीक है। ये हो गया प्रश्न नंबर दो का पहला और जो दो पार्ट हमें दिए गए थे। प्रश्न नंबर दो के बाद चलते हैं हमारे प्रश्न नंबर तीन पे। प्रश्न नंबर तीन है, जल का विद्युत अपघटन करने पर कैथोड तथा एनोड पर एकत्रित होने वाली गैस का नाम लिखना है। तो देखो, कैथोड पर एकत्रित जो गैस होगी वो होगी हाइड्रोजन, और एनोड पर जो एकत्रित गैस होगी वो क्या होगी, ऑक्सीजन।
बी पार्ट है, एक इलेक्ट्रोड पर एकत्रित गैस का आयतन दूसरे इलेक्ट्रोड पर एकत्रित गैस से दोगुना क्यों होता है? तो देखो, क्योंकि हाइड्रोजन के अणुओं की संख्या ऑक्सीजन के अणुओं की संख्या से दो गुनी है, ठीक है? ये देखो H2O होता है ना H2O तो यहाँ पे जो H हाइड्रोजन के अणुओं की संख्या दो गुनी है किससे? हाइड्रोजन से, हाइड्रोजन एक है तो ये दो है, ठीक है? तीसरा है रासायनिक अभिक्रिया का प्रकार लिखिए। तो ये विद्युत के कारण हो रहा है तो क्या होगा? विद्युत अपघटन, जब जो मैंने आपको अभी अभी बताया था, ठीक है? तो ये हो गया प्रश्न नंबर तीन। अब हम चलते हैं हमारे लास्ट प्रश्न पे, प्रश्न नंबर चार पे। प्रश्न नंबर चार में आपको क्या करना है? चित्र के आधार पर प्रश्नों के उत्तर देने। आपको एक चित्र दिया होगा। अभी जैसे आपने देखा था कि यहाँ पे क्या था, खिड़की है, वहाँ से सूरज की रोशनी आ रही है और इस चाइना डिश में कुछ पड़ा है, ठीक है? तो ये आपको देख सकते हो वर्कशीट में जाकर। तो यहाँ पे जो रासायनिक अभिक्रिया का नाम तथा परिभाषा आपको लिखनी है, तो सूर्य के प्रकाश के कारण हो रही है तो क्या है ये? प्रकाशीय वियोजन। और इसकी परिभाषा, यदि वियोजन प्रकाश या सूर्य के प्रकाश के कारण हो तो वो क्या होती है? प्रकाशीय वियोजन। दूसरा देखो, मैंने जगह छोड़ी है अभिक्रिया का रसायन की, क्योंकि मैंने आपको बताया हुआ है, अभी अभी बताया था, इसलिए मैंने जगह छोड़ी है। पहले आप अपने माइंड में आपकी कौन सी रिएक्शन, कौन सा समीकरण आया है वो आप बताओगे, फिर उसके बाद मैं आपका आंसर लिख देती हूँ। यहाँ पे क्या होगा, टू ए जी सी एल क्या बनाएगा, यहाँ पे टू ए जी बनाएगा प्लस में सी एल टू, ठीक है। ये है प्रश्न नंबर दो, जो दूसरा पार्ट है प्रश्न नंबर चार का। उसके बाद है हमारा आखिरी, लवण के रंग में क्या परिवर्तन होगा? तो देखो सूर्य के प्रकाश में सिल्वर क्लोराइड है वो दूसर का होकर सिल्वर धातु बनाएगा, दूसर रंग का, ठीक है, यहाँ लिख लो रंग, दूसर रंग का होकर, दूसरा रंग क्या होता है, जो ग्रे कलर होता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका प्रश्न नंबर चार के तीनों पार्ट। आई होप आपको सारे प्रश्न आपको अच्छे से समझ में आ गए हैं, क्या उनके उत्तर और पूरी वर्कशीट भी किस किस तरह की प्रकार की अभिक्रिया होती हैं। कोई भी डाउट है आपकी पूरी वर्कशीट में तो कमेंट्स में आप मुझसे पूछ सकते हो, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वीडियो को लाइक कर सकते हो। Thank you and have a great day.